Hello friends, welcome to our YouTube channel study our life. तो चलिए आज हम देखने वाले हैं Bihar daroga प्री एग्जाम के लिए प्रैक्टिस सेट, जो कि आपका रोशन आनंद सर और बिट्टू झा सर के द्वारा जो है 27 और 24 मार्च दोनों दिन स्टार्ट हुआ है ऑफलाइन और ऑनलाइन के माध्यम से। तो उसी का टेस्ट नंबर 10 देखने वाले हैं। बाकी बातें जो होगी लास्ट में हम करेंगे, आप लोगों की बहुत सारी कन्फ्यूजन है उसको क्लियर भी करेंगे लास्ट में। तो वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है स्वीडन की मुद्रा क्या है। तो स्वीडन की मुद्रा आपका क्रोनर हो जाएगा। स्वीडन की मुद्रा क्या है? क्रोनर है, है ना। फ्रैंक कहाँ की मुद्रा है? तो फ्रैंक मुद्रा जो है वो स्विट्जरलैंड, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, चाड, गैबान सभी की मुद्रा जो है वो आपका फ्रैंक हो जाएगा। कहाँ कहाँ की? स्विट्जरलैंड, मध्य अफ्रीकी गणराज्य, चाड, गैबान सबकी मुद्रा फ्रैंक है। दिनार की बात करते हैं तो कुवैत की मुद्रा आपका दिनार है, कुवैत की मुद्रा। मार्क जर्मनी की जो है, जर्मनी की ये पहले मुद्रा हुआ करती थी मार्क, बट अब जो है जर्मनी की मुद्रा क्या है? यूरो है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को। किस वाद के फैसले में सर्वोच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम घोषित किया कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है? तो इस प्रश्न का आंसर आपका बेरूबारी हो जाएगा, Berubari, option number A. Berubari union जो है वो 1966 का है। 6 के बाद जो है इसमें कहा गया कि जो सर्वोच्च न्यायालय का फैसला था उसमें कहा गया था कि उद्देशिका संविधान का हिस्सा नहीं है। Berubari is the correct answer. Question number 3 है कि भारत और किर्गिस्तान के बीच संयुक्त विशेष बल अभ्यास का नौवां संस्करण कहाँ आयोजित किया गया? तो भारत और किर्गिस्तान के बीच जो है वो संयुक्त विशेष बल अभ्यास का नौवां संस्करण था और ये नौवां संस्करण का आयोजन बकलो हिमाचल प्रदेश में, बकलो हिमाचल प्रदेश में किया गया, ठीक है। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 को। साहित्य में उत्कृष्टता के लिए सबसे पहले किस महिला को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? तो इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आशापूर्णा देवी को। साहित्य में उत्कृष्टता के लिए सबसे सबसे पहले जो है आशापूर्णा देवी, इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया गया था। क्वेश्चन नंबर पाँच, पाँच नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा देश बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है? तो बिम्स्टेक का सदस्य जो नहीं होगा वो हो जाएगा आपका मालदीव। मालदीव जो है वो बिम्स्टेक का सदस्य नहीं है, ठीक है। अच्छा, बिम्स्टेक में अभी टोटल कितने सदस्य देश हैं आप लोग कमेंट करके बताएंगे कि टोटल कितने सदस्य देश हैं बिम्स्टेक में, ठीक है। ये आप सभी के लिए क्वेश्चन है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर 6, कबड्डी खेल के मैदान का आकार लगभग कितना होता है? तो कबड्डी खेल के जो मैदान का आकार होता है ये लगभग थर्टीन इंटू टेन मीटर होता है, थर्टीन इंटू टेन, टेन मीटर होता है, यानी कि लंबाई और चौड़ाई को मिला के होता है। लंबाई आपका 13 और चौड़ाई होता है 10 मीटर, ठीक है।
भारत के पहले स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम बहार ओएस की सफल टेस्टिंग आईआईटी संस्थान की गई थी। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका option number A, IIT Madras. Bharat के सबसे पहले स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम बाहर ओएस का सफल टेस्टिंग जो है वो आईआईटी संस्थान मद्रास ने किया है, आईआईटी संस्थान मद्रास ने। एक निबल में डैश बिट्स होते हैं, तो एक निबल में जो बिट्स हो जाता है वो आपका हो जाएगा चार बिट। एक निबल में चार बिट होते हैं, एक निबल में चार बिट्स होते हैं। भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना कहाँ स्थापित करेगा? तो भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना जो है ये स्थापित करेगा पुणे। कहाँ पे? पुणे में। भारत अपनी पहली अपशिष्ट से हाइड्रोजन परियोजना को पुणे में स्थापित करेगा। परावर्तन के नियम लागू होते हैं। अब परावर्तन का नियम जो है ये सभी दर्पण पर चाहे उनकी आकृति कैसी भी क्यों न हो इस पर लागू होता है। ठीक है, परावर्तन के नियम कहाँ लागू होते हैं? तो परावर्तन के नियम सभी दर्पण पर लागू होते हैं, चाहे उनकी आकृति कैसी भी हो, उसके फर्क नहीं पड़ता है, है ना। किस राज्य के लुंगलेई फायर स्टेशन को आपदा प्रबंधन में उत्कृष्ट कार्य के लिए सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन न आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा मिजोरम। मिजोरम राज्य के लुंगलेई फायर स्टेशन को आपदा प्रबंधन में उत्कृष्ट कार्य के लिए जो है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 प्राप्त हुआ है, मिजोरम। करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, एक माइक्रोमीटर किसके बराबर होता है? एक माइक्रोमीटर, एक माइक्रोमीटर बराबर होता है ten to the power minus six metre के। ठीक है, तो ten to the power minus six metre बराबर होता है आई एक माइक्रोमीटर। ठीक है, आंसर आपका जो है वो करेक्ट हो जाएगा। और ten to the power six पूछे ये क्या है, तो ये, ये ध्यान रखिएगा ये मेगा होता है। क्या होता है? मेगा, मेगा का हो जाता है ten to the power six. ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का थीम क्या था, क्या है? स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 की जो थीम है वो हो जाएगा आपका option number A, waste to wealth. Swachh Survekshan 2023 का थीम है waste to wealth. Question number चौदह है कि कौन सा शहर, कौन सा शहर शहरी नदी संरक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय बैठक की मेजबानी करेगा? तो इस प्रश्न का आंसर पुणे हो जाएगा। पुणे शहर जो है वो नदी संरक्षण पर अंतर्राष्ट्रीय बैठक की मेजबानी करेगा, पूना। निम्नलिखित में कौन सा एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? तो रेडियो एक्टिव तत्व जो है वो टाइटेनियम नहीं है। प्लूटोनियम, यूरेनियम, थोरियम सभी आपका ये रेडियो एक्टिव तत्व है टाइटेनियम को छोड़ के। रिस्ट एश्योर्ड किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? रिस्ट एश्योर्ड जो है यह आत्मकथा है किनकी? तो यह आत्मकथा है गुडप्पा विश्वनाथ की। गुडप्पा विश्वनाथ की जो है आत्मकथा है रिस्ट एश्योर्ड।
हाल ही में किस राज्य ने सैंतीस सौ मेगावाट की अडानी ग्रीन एनर्जी परियोजना की मंजूरी दी है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा option number C, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh राज्य ने सैंतीस सौ मेगावाट की अडानी ग्रीन एनर्जी परियोजना की मंजूरी दी है। क्वेश्चन नंबर 18 को देखेंगे। भारतीय संविधान को लिखने वाली संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो एच सी मुखर्जी थे। भारतीय संविधान के भारतीय संविधान को लिखने वाली संविधान सभा के उपाध्यक्ष एच सी मुखर्जी थे, एच सी मुखर्जी। श्रीलंका ने किस भारतीय कंपनी को चालीस हजार मीट्रिक टन पेट्रोल और डीजल खरीदा? श्रीलंका ने किस भारतीय कंपनी से चालीस हजार मीट्रिक टन पेट्रोल और डीजल खरीदा? तो इस प्रश्न का आंसर है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन से। श्रीलंका ने इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन भारतीय कंपनी से चालीस हजार मीट्रिक टन पेट्रोल और डीजल खरीदा। हाल ही में हर घर जल योजना प्रमाणित भारत का प्रथम जिला कौन बन गया है? तो इस प्रश्न का आंसर है बुरहानपुर, मध्य प्रदेश का। बुरहानपुर मध्य प्रदेश का जो है ये हाल ही में हर घर जल योजना प्रमाणित भारत का प्रथम जिला बन चुका है। चलिए अगला 21 नंबर प्रश्न है आपका, कह रहा है कि सही सुमेलित नहीं है। पारिस्थितिक विज्ञान केंद्र बेंगलुरु, ये बिल्कुल सही सुमेलित है आपका। उन्नीस सौ तिरासी, याद रखिएगा कि उन्नीस सौ तिरासी में वन और पर्यावरण मंत्रालय और भारत सरकार की मदद से जो है वो पारिस्थितिक विज्ञान केंद्र को बेंगलुरु में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है भारतीय वन्य प्राणी संस्थान देहरादून। भारतीय वन्य प्राणी संस्थान उत्तराखंड देहरादून में है, ये भी आपका करेक्ट है। उन्नीस सौ बिरासी में इसकी स्थापना होती है। Question number C, sorry option number C है भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कोलकाता। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कोलकाता नहीं है, ये आपका गलत हो जाएगा, आंसर सी सही हो जाएगा बिकॉज कि इसका जो है वो मध्य प्रदेश भोपाल में है। मध्य प्रदेश भोपाल में भारतीय वन अनुसंधान संस्थान है। नेक्स्ट है आपका हिमालयी पर्यावरण एवं विकास का गोविंद बल्लभ पंत संस्थान, ये अल्मोड़ा। बाकी सभी सही है सी को छोड़ के। बाईस नंबर प्रश्न देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा युग्म सत्य नहीं है? शिव कुमार संतूर वादक सही है, हरि प्रसाद चौरसिया बांसुरी वादन थे, ये भी सत्य है। नेक्स्ट है बिस्मिल्लाह खां तबला वादन, ये गलत है। बिस्मिल्लाह खां तबला वादक नहीं थे बल्कि ये सहनाई वादक थे। क्या सहनाई वादक थे? सहनाई याद रखिएगा। बिरजू महाराज कथक नृत्य सभी सही है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तेईस नंबर प्रश्न देखेंगे, My frozen turbulence in Kashmir के लेखक कौन है? तो my frozen turbulence turbulence in Kashmir के जो लेखक हैं वो हो जाएंगे आपका जगमोहन। जगमोहन की ये पुस्तक है my frozen turbulence in Kashmir, Jagmohan की पुस्तक है। ठीक है, आगे प्रश्न देखते हैं चौबीस नंबर। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि किसने फरवरी 2023 में पुरुषों के लिए दो सौ तेईस सॉरी दो हज़ार तेईस नई राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप की बारहवां संस्करण जीता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आईटीबीपी ने। फरवरी 2023 में पुरुषों के लिए 2023 नाही राष्ट्रीय आइस हॉकी चैंपियनशिप का बारहवां संस्करण आईटीबीपी ने जीता है। किसने? आईटीबीपी ने। भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में किस वर्ष में भाग लिया था? भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में किस वर्ष में भाग लिया था? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा 1900 में। भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में 1900 में भाग लिया था। रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु की वीमेंस क्रिकेट टीम का मेंटर किसे नियुक्त किया गया? तो क्वेश्चन का आंसर आपका हो जाएगा सानिया मिर्जा को। रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु के वुमेन्स क्रिकेट टीम का मेंटर जो है वो सानिया मिर्जा को नियुक्त किया गया। सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में कौन सी एक अनुप्रस्थ तरंग नहीं है? तो प्रकाश तरंग एक अनुप्रस्थ तरंग है, रेडियो भी है, विद्युत चुंबकीय तरंग भी है, ध्वनि तरंग नहीं है। ऑप्शन नंबर डी अनुप्रस्थ तरंग नहीं है आपका ध्वनि तरंग। कठपुतली कला का सबसे पुराना लिखित संदर्भ मिलता है। तो कठपुतली कला का सबसे पुराना रूप जो संदर्भित मिलता है ये आपका मिलता है शिल्पा शिल्पाकादि शिल्पाधिक्रम से शिल्पाधिक्रम से। कठपुतली कला का सबसे पुराना लिखित संदर्भ जो है वो शिल्पाधिकारम से मिलता है, जो कि तमिल भाषा का है। ठीक है, पुस्तक। भारत में भारत में निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? भारत में निम्नलिखित में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत सर्वाधिक संभाव्यता वाला है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सौर शक्ति। भारत में जो सौर शक्ति है ये नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत का अत्यधिक संभवता वाला है। वर्षा की मात्रा निर्भर करती है। तो वर्षा की जो मात्रा होती है ये वायुमंडल के नमी पर निर्भर करती है। वायुमंडल के नमी पर वर्षा की मात्रा जो है वो निर्भर करती है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है। तो मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है। मौसम विज्ञान, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का हेडक्वार्टर कहाँ पे? जिनेवा में। वित्त आयोग के सदस्यों की अर्हताओं का निर्धारण कौन करता है? तो वित्त आयोग के सदस्यों के अर्हताओं का निर्धारण जो करता है वो करेगा आपका संसद। कौन करेगा? संसद करेगा। वित्त आयोग के सदस्यों की अर्हताएं का निर्धारण संसद करता है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि जो जीवाणु सीधे ही वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिक में बदलते हैं कहलाते हैं। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा विनाइट्रीकरण जीवाणु कहलाएंगे। जो जीवाणु सीधे ही वायुमंडलीय नाइट्रोजन को सॉरी नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिक में बदलते हैं उसे विनाइट्रीकरण जीवाणु कहते हैं। चौंतीस नंबर प्रश्न आता है कि साइक्लोन गैब्रियल को देखते ही किस देश ने नेशनल इमरजेंसी की घोषणा की? तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, न्यूजीलैंड ने। न्यूजीलैंड ने जो है ये साइक्लोन गैब्रियल को देखते हुए नेशनल इमरजेंसी की घोषणा कर दी। पैंतीस नंबर प्रश्न है कि एक शुष्क सेल में ऊर्जा किस रूप में संग्रहित रहती है? तो एक शुष्क सेल में जो ऊर्जा संग्रहित होती है वो सिंपल सी बात है कि किस रूप में रहेगी, वो इस, किस रूप में रहेगी, तो वो रहेगी आपका रासायनिक ऊर्जा में। एक शुष्क सेल में ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में संग्रहित होती है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस हो गया, अब छत्तीस देखते हैं। प्रायद्वीपीय भारत निम्न हिम युग्मों में से किस युग में हिमानीकृत हुआ है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा प्लीस्टोसीन हिम युग में। प्रायद्वीपीय भारत के प्लीस्टोसीन हिम युग में जो है हिमानीकृत हुआ है। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, हथेली पर रखने पर निम्न में कौन सा धातु पिघल जाएगा? तो हथेली पर रखने पर जो धातु पिघल जाएगा वो धातु है आपका एक तो जी ए और सी ए। जी ए और सी ए क्या? तो गैलियम और सीजियम ऐसे धातु हैं जो हाथ पे रखने पर पिघल जाते हैं। सीजियम सी एस लिखा हुआ है, सी ए बोल दिए सॉरी, गैलियम जी ए से गैलियम हो जाएगा, गैलीलियम हो जाएगा आपका, सी एस से सीजियम हो जाएगा। ये दोनों ऐसे धातु हैं जिसको हाथ पे रखने पर पिघल जाता है। तो आंसर डी करेक्ट हो गया, ठीक है। चलिए अगला नंबर प्रश्न देखते हैं। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति संबंधित राज्य के राज्यपाल द्वारा की जाती है, ये गलत है। और राज्य की विधानसभा के अध्यक्ष की नियुक्ति संबंधित राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा की जाती है। कह रहा है कि कौन सा कथन सत, कौन सा कथन सही है? तो ना तो एक सही है ना तो दो सही है। उच्च न्यायालय की जो न्यायाधीश की नियुक्तियां होती है, ये नियुक्तियां जो है वो राज्य के राज्यपाल के द्वारा नहीं बल्कि उच्च न्यायालय के जो न्यायाधीश की नियुक्ति होती है वो राज्य राज्यपाल के द्वारा जो है ये, एक मिनट, जो न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति करते हैं। इसीलिए आपका ये कथन गलत है और ये भी कथन गलत है। तो ना तो एक होगा ना तो दो होगा। करेक्ट आंसर इसका डी हो गया। उनचालीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सी विधि जल को पांकिल जल से अलग करेगी? तो पांकिल जल से जो अलग करेगी वो है आपका निस्यंदन। निस्यंदन विधि जो है वो पांकिल जल से, मतलब ये जो निस्यंदन जो ऐसी विधि है जो जल को पंकिल जल से अलग करती है। मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, यह परिभाषा किसने प्रस्तुत की? तो मुद्रा स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है, यह जो परिभाषा है यह परिभाषा दिया गया है क्रोमर के द्वारा। क्रोमर ने यह परिभाषा दिया है कि मुद्रा जो है वो स्वयं मुद्रा का निर्माण करती है। चलिए इकतालीस नंबर प्रश्न है कि एक निश्चित कूट भाषा में M I G H T Y को लिखा जाता है B J F I S N, उसी कोड को बी यू यानी एक बिल्डर लिखा हुआ है, बिल्डर को कैसे लिखा जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर मैं आपको बता देती हूँ, बाकी आप लोग बना लीजिएगा। आंसर इसका बी दिया हुआ है, ठीक है, बाकी आप लोग देख लीजिएगा। बयालीस नंबर प्रश्न देखेंगे बयालीस नंबर प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है आपका 25 मई को। अंतर्राष्ट्रीय गुमशुदा बाल दिवस 25 मई को मनाया जाता है। तैंतालीस नंबर प्रश्न है कि दुबई सरकार ने आर्थिक विकास के लिए किस भारतीय राज्य के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा जो दुबई सरकार ने आर्थिक विकास के लिए हरियाणा राज्य सरकार के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? तो व्यापारिक वैसलीन जो है वो पेट्रोलियम से निकलता है। व्यापारिक वैसलीन पेट्रोलियम से निकलता है। क्वेश्चन नंबर 45, कृषक ग्रामीण संस्कृति किससे संबंधित थी? तो कृषक ग्रामीण संस्कृति का संबंध जो हो जाएगा ये आपका ताम्रपाषाण संस्कृति से। कृषक ग्रामीण संस्कृति का संबंध ताम्रपाषाण संस्कृति से है। क्वेश्चन नंबर 45 का आंसर एक करेक्ट हो जाएगा। छियालीस नंबर प्रश्न है कि भारतीय मृदाओं में जिस सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी है वह है, तो वो हो जाएगा आपका जस्ता। भारतीय मृदाओं में जिस सूक्ष्म तत्व की सबसे ज़्यादा कमी है वो है आपका जस्ता। सेवन फोर्टी सेवन देखेंगे, फोर्टी सेवन क्वेश्चन है कि भाग नाइन का क नगर पालिकाएं किस अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग के गठन का वित्त आयोग के गठन का संविधान में वर्णित है? तो इस प्रश्न का आंसर है 243 का वाई। 243 का वाई जो है ये भाग 9 के क नगर पालिकाओं के अनुच्छेद के तहत वित्त आयोग का गठन का संविधान में वर्णित है। 48 नंबर प्रश्न है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य था। तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का जो मुख्य आर्थिक उद्देश्य था वो था आपका एक तो तीव्र आर्थिक विकास, उत्पाद रोजगार सृजन, निर्धनता निवारण, तीनों आपका था। तीव्र आर्थिक विकास, उत्पादन रोजगार सृजन, निर्धनता निवारण, ये सभी आपका स्वतंत्रता प्राप्त बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य था। 49 देखिएगा, 49 कह रहा है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो का स्थापना उन्नीस बिल्कुल सही है। केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो की स्थापना जो होती है वो 1 अप्रैल उन्नीस को होती है। केंद्रीय सतर्कता आयोग का स्थापना आपका फरवरी उन्नीस में होता है। केंद्रीय सतर्कता आयोग का स्थापना फरवरी उन्नीस में। भ्रष्टाचार निरोध कानून 1988, भ्रष्टाचार कानून निरोधक जो है निरोधक कानून ये आपका 1988। प्रवर्तन निदेशालय 2000 ये गलत है। प्रवर्तन निदेशालय का स्थापना 1 मई 1956 को हुआ था, 1 मई 1956 को, तो ये आपका गलत हो जाएगा।
पचास नंबर है, निम्नलिखित में कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? तो मानव गुर्दे का जो सामान्य कार्य नहीं है वो रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण, ये कार्य है उसका। रक्त में शर्करा की मात्रा का नियंत्रण, यही कार्य नहीं है। रक्त में शर्करा की मात्रा का जो नियंत्रण है वो गुद्दा का गुद्दा का कार्य नहीं है। यूरिया को छानकर बाहर निकालना ये कार्य है। कई हार्मोनों का स्रावन करना ये भी कार्य है। ठीक है, इक्यावन नंबर प्रश्न है कि एक तत्व जो सभी कार्बनिक यौगिकों का आवश्यक अवयव है संबंधित है। तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समूह चौदह से। एक तत्व जो सभी कार्बनिक यौगिक का आवश्यक अवयव है वो ग्रुप फोर्टीन से हो जाएगा। विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत निम्नलिखित में से कौन है? तो विटामिन ई का जो महत्वपूर्ण स्रोत हो जाएगा वो हो जाएगा आपका गेहूं अंकुर अंकुर अंगूर सॉरी अंकुर का तेल, गेहूं अंकुर का तेल विटामिन ई का महत्वपूर्ण स्रोत है। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तिरपन कहता है कि सहायक संधि करने वाले राज्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा सही है? तो सहायक संधि को आपको याद होगा कि किस किस ने स्वीकार किया था। तो एक तो निजाम किया था, मैसूर किया था, तंजौर किया था और अवध किया था। यही चार राज्य जो है उसने सहायक संधि को स्वीकार करने वाला था, निजाम, मैसूर, तंजौर और अवध। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। चौवन नंबर प्रश्न आता है कि मौर्यकालीन कटक शोधन क्या है? तो मौर्यकालीन कटक शोधन जो है यह एक प्रकार का क्या हो जाएगा? तो ये जो है आपराधिक कोर्ट है, आपराधिक कोर्ट। पचपन नंबर प्रश्न है कि व्यय के कागजातों की देखरेख करना किस सल्तनतकालीन विभाग का कार्य था? तो व्यय के कागजातों की देखरेख करना जो सल्तनतकालीन विभाग था वो दीवान ए इंशा था, दीवान ए इंशा का ये कार्य था। छप्पन नंबर प्रश्न है कि वानर सेना मंजरी सेना का गठन किस आंदोलन के दौरान हुआ था? तो वानर सेना और मंजरी सेना का जो गठन हुआ था ये आपका शमनीय बग्या आंदोलन के दौरान हुआ था। सत्तावन नंबर है कि 1931 ईस्वी में कांग्रेस के कराची अधिवेशन के एक घोषणा पत्र में मूल अधिकारों की मांग की गई, उसका जिसका प्रारूप किसने बनाया था? तो मूल अधिकारों की मांग जब की गई थी कराची अधिवेशन में, उसका जो प्रारूप बनाए थे वो प्रारूप बनाए थे जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा इसका प्रारूप बनाया गया था। एक संवाहक के तापक्रम परिवर्तन के कारण इसमें विभव परिवर्तन होता है, इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को कहते हैं शिवेक प्रभाव। एक संवाहक के तापक्रम परिवर्तन के कारण विभव विभव परिवर्तन होता है, उसके शिवेक प्रभाव कहते हैं। पानागन दर्रा भारत के किस राज्य में अवस्थित है? पानागन दर्रा जो है ये भारत के किस राज्य में है? अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में है। चलिए रीजनिंग का प्रश्न है, यहाँ पे आपको बताना है कि क्या होगा। तो आंसर मैं बता देती हूँ, बाकी आप लोग चेक कर लीजिएगा इसे। आंसर इसका हो जाएगा बारह होगा, यहाँ पे, यहाँ पे बारह होगा।
राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर्ड निम्नलिखित में कौन से अधिनियम के अधीन बनाया जा रहा है? तो राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर जो है ये राष्ट्रीय जनसंख्या रजिस्टर निम्नलिखित में से कौन से अधिनियम के अधीन बनाया जा रहा है? तो कौन से अधिनियम के अधीन हो जाएगा? तो 2004 में यथा संशोधित भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत बनाया जा रहा है, 1955। चलिए अगला प्रश्न आते हैं <clears throat> बासठ नंबर, विलामेन, विलामेन की आवश्यकता होती है। तो विलामेन की आवश्यकता होती है नमी के अवशोषण के लिए, नमी के अवशोषण के लिए विलामेन की आवश्यकता होती है। तिरसठ नंबर प्रश्न है कि भंडारण की दृष्टि से सोना भंडारण में प्रथम राज्य है। तो भंडारण की दृष्टि से सोना भंडारण में जो पहला राज्य हो जाएगा वो हो जाएगा बिहार। कौन हो जाएगा? बिहार। और उत्पादक पूछे तो कौन हो जाएगा? कर्नाटक। उत्पादक में याद रखिएगा कर्नाटक को और भंडारण में याद रखिएगा बिहार को, ठीक है। चलिए चौंसठ नंबर प्रश्न देखते हैं। चौंसठ नंबर प्रश्न आपसे कह रहा है कि विषुव या इक्विनॉक्स वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं, तो विषुव वर्ष के दो काल जब दिन और रात बराबर होते हैं वो कौन सा डेट होता है? तो वो डेट आपका 21 मार्च और तेईस, सत्ताईस, सॉरी, तेईस सितंबर होता है, 21 मार्च और 23 सितंबर। पैंसठ नंबर प्रश्न है कि डैश का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा जिप्सम का, जिप्सम का रासायनिक नाम कैल्शियम सल्फेट डाईहाइड्रेट है। छियासठ नंबर प्रश्न है आपका कि राज्य सॉरी निम्नलिखित युग्मों में कौन सुमेलित नहीं है? देखते हैं। तो उत्तराखंड में 70 है, गोवा में 40 है, उत्तर प्रदेश में 403 है, मणिपुर में बासठ, गलत है, मणिपुर में बासठ नहीं बल्कि 60 विधानसभा सीटें हैं, 60, ठीक है। आगे देखते हैं कि एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं का समूह कहलाता है, उसे आकाश गंगा कहते हैं। क्या कहते हैं? आकाश गंगा, सॉरी नक्षत्र कहते हैं, सॉरी सॉरी सॉरी। कह रहा है कि एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित ताराओं के समूह को क्या कहते हैं? नक्षत्र कहते हैं, है ना। अड़सठ नंबर प्रश्न देखते हैं। अड़सठ नंबर प्रश्न आपका हो जाएगा, पृथ्वी की सतह का वह भाग जिस पर भूकंपीय तरंगों को सर्वप्रथम रिकॉर्ड किया जाता है कहलाता है। तो जिस पर भूकंप का तरंग को सबसे पहले रिकॉर्ड किया जाता है उसे कहा जाता है अधिकेंद्र। क्या कहते हैं? अधिकेंद्र। मानव जठर में प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलतम परिवेश है, तो वो अनुकूलतम परिवेश अम्लीय हो जाता है। मानव जठर में जो प्रोटीन पाचन के लिए उत्तरदायी अनुकूलतम परिवेश है वो अम्लीय होता है। सत्तर नंबर प्रश्न है कि अधोलिखित कौन सी चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? तो जीवाश्म इसमें ग्रेनाइट में नहीं पाए जाते हैं, जो ग्रेनाइट चट्टान है इसमें जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी। चलिए इकहत्तर नंबर प्रश्न देखते हैं कि ऋग्वैदिक काल में पशुओं की चोरी करने के लिए कुख्यात व्यापारी को क्या कहा जाता था? तो इसे कहा जाता था पनी। ऋग्वैदिक काल में जो पशुओं की चोरी करने के लिए कुख्यात व्यापारी होते थे उसको पनी कहा जाता था। सेल किस का सर्वाधिक भंडार, सेल सॉरी सेल गैस का सर्वाधिक भंडार किस देश में है? तो सेल गैस का सर्वाधिक भंडार चीन में है। कहाँ पे है? चीन में। हिंदू वृद्धि सॉरी हिंदू वृद्धि दर किससे संबंधित है? तो हिंदू वृद्धि दर की अगर हम बात करें तो ये राष्ट्रीय आय से संबंधित है, हिंदू वृद्धि दर। नेक्स्ट है कि राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन कब किया गया? तो राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण का गठन जो किया गया है ये किया गया है आपका कब? ये किया गया था 2006 में। और अभी आपको बता दें कि बाघों की संख्या कितनी हो गई है टोटल, आप लोग कमेंट करके बताएंगे टोटल बाघों की संख्या कितनी हो गई है। ठीक है, निम्न में कौन सी कीट नहीं है? तिल्ली सॉरी तितली, तिलचट्टा, मच्छर, मकड़ी, इस सभी में पूछ रहा है कि कौन सी कीट नहीं है। तो कीट जो है वो आपका मकड़ी कीट नहीं होगा। छिहत्तर नंबर प्रश्न है कि यदि किसी गतिमान वस्तु का संवेग P द्रव्यमान m हो तो P और m पदों में गतिज ऊर्जा का मान होता है। तो गतिज ऊर्जा का मान P square by two M हो जाएगा। निम्नलिखित में कौन सा झील वालसन का उदाहरण है? तो वालसन का उदाहरण झील हो जाएगा वो है आपका सांबर झील। सांबर झील जो है ये वालसन का एग्जाम्पल है। चलिए अगला है 78 में आपको मिलान करना है। मिलान करने से पहले एक बार अनेक घरों अनेक घरों में कुएं कहाँ पे मिले हैं? तो ये आपको देखने को मिलेगा कालीबंगा में। स्वास्तिक चिन्ह, स्वास्तिक चिन्ह आपको हड़प्पा का है। सूती कपड़ा, सूती कपड़ा आपको मिलेगा मोहनजोदड़ो में। लिपस्टिक एवं कंघा, लिपस्टिक एवं कंघा जो देखने को मिला है, लिपस्टिक और कंघा ये आपका हो जाएगा चन्हुदड़ो में। और कब्रगाह, कब्रगाह सुरकोंडदा। तो आंसर सी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका सी। एक परीक्षा में 80% लड़के अंग्रेजी में पास हुए और 85% गणित में पाए गए हुए पास हुए, जबकि 75% लड़के दोनों विषयों में पास हुए। यदि 45 लड़के दोनों विषय में फेल हुए तो परीक्षा में बैठे लड़कियों लड़कों की कुल संख्या बताएं। बहुत आसान प्रश्न है। तो इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ऑप्शन इसका बी हो जाएगा 450। प्रकाश संश्लेषण में पर्णहरित की क्या भूमिका है? तो प्रकाश संश्लेषण में जो पर्णहरित की भूमिका होती है वो प्रकाश का अवशोषण करना होता है, प्रकाश का अवशोषण करना। बाबर ने अपनी बाबरनामा में किस हिंदू राज्य का उल्लेख किया है? तो बाबर जो है उसने अपने उड़ीसा राज्य का, बाबर ने अपने बाबरनामा में हिंदू राज्य में उड़ीसा राज्य का उल्लेख किया है, उड़ीसा राज्य का। ठीक है, सॉरी उड़ीसा राज्य का नहीं होगा, गलती हो गया, मेवाड़ का किया है, सॉरी मेवाड़ का किया है। बाबर ने अपनी बाबरनामा में मेवाड़ राज्य का जो है वो उल्लेख किया है, मेवाड़ का।
चोल काल में पेरुदम और शिरुदम कहलाते थे। तो चोल काल में पेरुदम और शिरुदम जो थे ये उच्च और निम्न अधिकारी कहलाते थे। इंडिया इंडिया ए नेशन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिया ए नेशन पुस्तक के लेखक सुरेंद्र बनर्जी हैं। सुरेंद्र बनर्जी, सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो है इनकी पुस्तक है। किस गवर्नर जनरल के समय इंडियन काउंसिलिंग एक्ट पारित हुआ था? तो इंडियन काउंसिलिंग एक्ट जो पारित हुआ था ये लॉर्ड कैनिंग के समय पारित हुआ था, लॉर्ड कैनिंग के समय। कोल्ड कोल्ड वार शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो कोल्ड वार शब्द का प्रयोग सबसे पहले बर्नार्ड बारूच ने किया था, बर्नार्ड बारूच ने। सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव है, तो सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव है एस्टी एस्टियोबुलेरिया, एस्टियोबुलेरिया। अगला है कैरोलिंगियन साम्राज्य का संस्थापक कौन था? तो कैरोलिंगियन साम्राज्य का जो संस्थापक था वो शलरमा था। कौन? शलरमा। अट्ठासी नंबर देखते हैं, खांजा पद्धति से विशाल और मजबूत जहाज किस देश में बनाए गए थे? तो खांजा पद्धति से विशाल और मजबूत जहाज जो बनाए गए थे ये स्पेन में। कहाँ पे? स्पेन में। अगला प्रश्न आता है नवासी नंबर, कुल कितने राज्य और केंद्रशासित प्रदेश पड़ोसी देश की सीमा से जुड़ते हैं? तो कितने राज्य और केंद्रशासित प्रदेश हैं जो पड़ोसी देशों के साथ अपनी सीमा बनाते हैं? तो टोटल अट्ठारह हो जाएगा। किसने कहा था कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है पर वह हर जगह जंजीरों से जकड़ा है? यह स्टेटमेंट रूसो का था। रूसो ने यह कहा था कि जो मनुष्य जो है वो बिल्कुल स्वतंत्र पैदा हुआ है लेकिन वो हर जगह जंजीरों से जकड़ा है। ठीक है, ये रूसो का स्टेटमेंट था। अगला है 91 नंबर प्रश्न, कोशिका सिद्धांत के अनुसार कोशिका विभाजन में मुख्य सृष्टिकर्ता की भूमिका कौन निभाता है? तो केंद्रक जो होता है वो मुख्य सृष्टिकर्ता का निर्माण भूमिका निभाता है। वेद मंत्रों के समूह को किस नाम से जाना जाता है? तो वेद मंत्रों के समूह को जो जाना जाता है वो सूक्त के नाम से, सूक्त। चावल का कौन सा किस्म खारे जल में उत्पादन के लिए जाने जाता है? तो चावल का जो किस्म होता है आपका पोक्कली, पोक्कली जो है चावल का एक किस्म है जिसे खारे जल में उत्पादन के लिए जाना जाता है। चौरानवे नंबर प्रश्न है कि विकास की दृष्टि से प्रथम स्थलीय पौधा कौन है जिनमें जाइलम और फ्लोएम ऊतक पाया जाता है? तो जाइलम और फ्लोएम ऊतक टेरिडोफाइटा में पाया जाता है। किसमें? टेरिडोफाइटा में, ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखते हैं। यदि दर्पण प्रतिबिंब में, में समय छः है, छः बजे हैं तो घड़ी में क्या समय दिखाई पड़ेगा? तो दोस्तों इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, छः बज के साठ मिनट। छः बज के साठ मिनट तो पूरा सात सात बज जाएगा, है ना। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि दर्पण प्रतिबिंब के समय छः बजे हैं तो घड़ी में क्या समय दिखाई पड़ेगा? क्वेश्चन का कुछ अता पता ही नहीं है, बाकी आप लोग देख लीजिएगा।
अगला प्रश्न है, विजयनगर की यात्रा पर आने वाले विदेशी यात्रियों में कौन एक पुर्तगाल का नहीं था? तो इसमें जो पुर्तगाल का नहीं था वो पूछा गया है, तो मैं आपको बता दूं कि पुर्तगाल का निकोलो कोंटी नहीं था। निकोलो कोंटी इटली का था, ना कि पुर्तगाल का था। बाकी बारबोसा, डोमिंग पायस, नोनी सभी आपका जो था वो पुर्तगाल का यात्री था। संतानवे नंबर प्रश्न है, शेरशाह द्वारा निर्मित सड़क और सराय अफगान साम्राज्यों की धमनियां थी, यह किसकी उक्ति है? तो यह जो युक्ति है वो के आर कानून के आर कानूनगो की युक्ति है। शेरशाह द्वारा निर्मित सड़क और सराय अफगान साम्राज्यों की धमनियां थी। यदि किसी धनराशि का साढ़े बारह प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज आर एस पाँच सौ दस हो तो उसी धनराशि का उसी दर से उतनी ही समय अवधि का साधारण ब्याज क्या होगा? तो सिंपल इंटरेस्ट आप निकालेंगे तो 480 इसका करेक्ट आंसर दिया हुआ है। आगे देखते हैं, पान की लता में पान की लता में बनने वाली जड़ कौन सी होती है? लता का मतलब समझते हैं जो पेड़ जो है वो किसी पर डिपेंड रहता है, मतलब ऐसे वो सीधा खड़ा नहीं हो सकता है, है ना, लत्ती इसको बोलते हैं, तो ये लता बोला जाता है वैसे पौधे को। तो पान की जो लता होती है वो जड़ कौन सी होती है? तो उसकी जो जड़ होगी वो आरोही जड़ होगी। कैसी जड़ होगी? आरोही जड़ होगी। एंड लास्ट प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में कौन सी जोड़ी संस्था और संविधान के अनुच्छेद में सुमेलित है? सुमेलित है ये पूछा गया है। तो भारत का सर्वोच्च न्यायालय 318 ये सुमेलित नहीं है। भारत का निर्वाचन आयोग 324 ये बिल्कुल आपका सुमेलित है। भारत का सर्वो भारत का निर्वाचन आयोग अनुच्छेद 324 सुमेलित है। तो ये जो है आपका यहीं पे समाप्त होता है 100 प्रश्न का प्रैक्टिस सेट। और बाकी मैं आपको बता दूं, देख लीजिए एक बार, आप लोग एक बार स्क्रीनशॉट जरूर ले लीजिएगा इस आंसर का, देख लीजिए। मैं इसका आंसर आपको बता दी हूँ आज because of की इसका डिस्कशन आज नहीं दिया गया है, ठीक है। मैं कोशिश की हूँ कि सारा आंसर को रीचेक कर लूँ, अगर कहीं पे एक दो मिस्टेक हुआ होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, आंसर मैं पिन कर दूंगी। और बाकी दिन ऐसा होता है कि मैं आंसर आप लोगों को डिस्कशन जो लाइव चलता है या फिर जो ग्रुप क्लास में डिस्कशन दिया जाता है उसके माध्यम से बताती हूँ। तो अगर फिर भी आप लोगों को उस आंसर में कोई डाउट होता है तो आप लोग क्वेश्चन का क्वेश्चन आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर टैग कर दें, मैं वहाँ पे आपको एक्सप्लेनेशन दे दूँगी, ठीक है। बाकी आप लोग गलत कमेंट नहीं करें कि आप गलत आंसर बताती हैं, गलत आंसर बताती हैं, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। मुझे जहाँ तक लगता है मैं सही कर देती हूँ, बाकी जो होता है सब आप लोगों के सामने होता है। और मैं ओपन हर वीडियो में बोलती हूँ कि क्वेश्चन अगर मिस्टेक हो तो आप लोग अच्छे से कमेंट कर दीजिएगा, मैं आंसर करेक्ट करके पिन कर दूँगी, ठीक है। तो चलिए इसको यहीं पे समाप्त करते हैं। और वीडियो अगर पसंद आएगा तो शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।